मौसिन रजा जी, जो दावा यहाँ पर NCP के नेता कर रहे हैं, वो यह कह रहे हैं कि हम तो इतनी सुविधाएं और ऐसा आधार बूत इंफ्रस्रक्चर दे रहे हैं, कि वो कोई और देकर दिखाए तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, एक तरह की चुनौती है यह हैं। काम कर रहे हैं, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं चलेगा यूपी में, यहाँ पर तो हम वोस्ता भी देंगे, सुरक्षा भी देंगे, और हमारे पास तो एक से लोकेशन से वो उसका भी इस्तमाल करेंगे जैसा कि अभी विर्दशक बोल रहे थे तो हमें कोई ऐसी बात नहीं है और हम कोई कॉपोने नहीं हम तो एक मिकल के तौर पर आपको दे रहे हैं एक उसा दे रहे हैं कि आप यहांपर भी आख़र करें, यह तो देशवासियों के लिए हैं, और हमने कहा न survey का इसर आघ Zustand शिवसियना में वी अहीं आर्टिन उनके साथगा और वहीं लंडर्वर्ट heads की भाशा पर दिजा रही है आप वहाँ पर जो निर्माता निर्देशक आलणी योगी जिसे बिल्ले आये हैं इंडरेक्टली उनको धंकाने का प्रियास हो रहा है कि यहां से कोई ले नहीं जा सकता है लेकिन पहले अविनाश्टी आप जवाब दीजिए क्या धंकाने की कोशिश है क्य लेकिन शायद कुछ बयानों को गलत लिया जारा ऐसा मेरा मानना है मुझे नहीं लगता कोई इसमें आपती है कि वहाँ पर अगर कोई प्रोविजिंग करते हैं और उसमें लोगों को अगर फाइदा होता है लोग जाने को तैयार होते तो उसमें पर दिक्कत नहीं है अब इसमें जब राजनीती गर्माती है आप इस तरह से बयान करेंगे कि अंडर्वर्ड के प्रेशर में आके शिवसे नहीं यह कह रही है य अब अब यह जो है वह आपके यूपी में से लो पैदा हुआ था वह कौन सा वह आलिगाड या कुंसी है वह जगह वहां से तो सारे अन्डर्वर्ड वाले मुंबे में आते हैं तो आप क्या बात करने कि अधर वह रहा है हमारा यह कहना है कि एक अच्छा माहौल एक करता हूं कि कोई भी बॉलीवुड का रुबाब या दबाव बॉलीवुड पर है अंडर्वर्ड का यह कहना ही खलत है के अंडर्वर्ड के में या तो गॉर्वर्मेंट कर रही है या बॉलीवुड आ रही है कोई अंडर्वर्ड बॉलीवुड में अभी एक्जिस्ट नहीं कर था एक दौर आया था उसमें कई लोगों की जाने भी गई नहीं प्रॉब्लम्स हुई लेकिन वो चीज खतम हो गई है अब टोटल कॉर्परेट कल्चर है कोई भी फिल्म आप बनाओ तो बहुत बड़ा कॉर्परेट अगर आपकी वो फिल्म नहीं खरीदता शायद आपकी फिल्म रिलीज नहीं हो पाईगी और वहीं फंड करते हैं नहीं आपकी बात ठीक है मैं आपका पॉंट ले रही हूँ आपकी बात ठीक है और अगर इस टाइम लाइन को स्पेसिफिकली नोट करना है तो सुषान तिंग गाजपूत की मौत के बात जिस तरह से ये बहस शुरू हुई थी उसने ये सवाल तो खड़ा किया ही था ना कि मिनाक्षी ये अलग और लंबी डिवेट है कोई बॉलीवुड में कबाल नहीं है जो टैलेंट को रोकता है आप देखिए चाहे वो राजकुमार राओ आईशुमान खुरादा पंकच त्रिपार्थी ये सारे बल्के यूपी से यहां अभी राज कर रहे है ये नौर्च से यहां आए होए है कोई रोकता नहीं है टैलेंट को अगर आपके अंदर काबलियत है किसी का बाप आपको नहीं रोक सकता बाप की के ना यू? उनका संगर्श कितना लंबा रहा इर्फान खान का संगर्श कितना लंबा रहा अम बिनाक्षी है आपके रोल मिलेंगा शंग अंकार बिसन्स पर रहे है अगर आप इंकार करेंगे, आपको उधारन दूँगी फिर, आप इंकार करेंगे, मुझे भोल मुझे खतम करने दीजे, मैं कह रहा हूँ संघर्ष के बिना कोई काम नहीं मिलता, रही बात अगर आप कहते हो किसी अक्टर के बेटे को आसानी से ब्रेक मिलता है, ब्रेक मिल सक मैं एक इंडिपेंडेंट प्रड्यूसर हूं गवर्मेंट का पैसा तो नहीं है अगर मुझे कोई नोन नेम लेकर ज्यादा पैसा मिलता है या मेरा कॉस्ट इंवेस्टमेंट रिकवर होता है तो मैं नए आदमी को कैसे ब्रेक दूँ